हेलव एबरिवन हमेधन सींग्स वागत करता हूं आप सभी कह आशा करता हूं आप सभी बहुत अच्य है बहुत कम समय बचा है आपके एक जाएक्जाम में आएगे तो इन्हें पढ़ लेना बहुत जरूरी है तो चलिए बुरी जो कोश्चन है उसके साथ सुरुवात करते हैं टाइम आपका जादा है फूर्थ एसी आई पैरागेम किसे बोलते हैं यानि कि जो फिजिकली चैलेंज़ पीपल हैं यानि कि जो डिफरेंट एबल पीपल हैं अगर मैं बोल चाल की भासा में बोलू यह सब्द नहीं इस्तिमाल करना चाहिए लेकिन मैं आपको समझाने के लिए बोल रहा हूं जो फिजिकली हैं जी हां उनका जो है अलग से गेम होता है और यह फूर्थ एसीन पैरागेम से तो आपको बताना है कि इंडिया की रैंकिंग कितने आई थी टोटल ऑबरॉल में तो देखिए इसकी जो रैंकिंग है इंडिया की इंडिया के रैंकिंग फिपता ही थी यांपे इंडिया जो है पांच में नंबर पे रहा था और एक्जाम में यह भी कोशन पूछा जा सकता है कि फोर्थ एसीन पैरागेम्स को जो है किसने जो होस्ट किया था तो देखिए इसकी जो होस्ट व देखिए यहां पे जो है gold medal इंडिया के द्वारा जो है 29 जीता गया था ठीक है silver medal की अगर मैं बात करूँ तो silver medal जो है इंडिया ने 31 जीता था और इसी तरह से bronze medal यानि की 80 पदक की बात करूँ तो total इंडिया ने 51 80 पदक जीते थे तो यह हो गया summarize मैंने कर दिया आप लोगों के लिए चलिए अगले question के और आम लोग बढ़ेंगे next question आपके सामने यह रहा निलावू कुदीचा सिम्हागल यह जो है किसकी autobiography यानि कि किसकी आत्मकता है ठीक है अब देखो जे ओ आत्मकता होती है न वो खुद के दौरा लिखी जाती है तो यह बायोग्राफिक किसके दौरा है तो आपको जानकर हैरानी होगी कि अभी जो इसरो के current chief हैं आपको नाम तो पता ही होगा आपने जो है चंदरियान थिरी के दौरा ने इनका नाम बहुत दे आलम में, याद रखेगा मल्यालम में जो है इनकी आत्मकता को परकासित किया गया था ठीक है पहली बात, दूसरी बात यह भी आपको याद रखना है ये आत्मकता इन्होंने किस परपस से लिखा तो ये जो है यूवाओं को यानि की यूथ को और बच्चे को, चिल्डरन को जो है प्रोत्साहित करने के लिए साइंस में जो है इंड्रेस्ट इनका जगे इसलिए इनोंने अपनी जर्णी को यहां पर पैंडाउन किया है लिखा है इसे ठीक है चलिए अगले कोश्चन क्यों हम लोग बढ़ेंगे नेक्स्ट कोश्चन आपके सामने यह रहा रगवी मैंना कभी-कभी यह सवाल पूछ दिया जाता है कि रनर अप टीम यानि की उप विजेता टीम कौन थी दूसरे नंबर पे कौन सी टीम रही थी तो देखिए इसका सही जबाब क्या हो जाएगा न्यूजलेंड यहां पर क्या रहा था रनर अप टीम रहा था उप विजेता रहा था दो बातें तो आपने सीख ली तीसरी बात आपको जो जानने वाली बात है इस गेम को जो है फ्रांस ने होस्ट किया था तो आपको बताना है फ्रांस में यह जो है गेम का आयोजन हुआ था ठीक है चलिए अगले कोश्चन की औरम लोग बढ़ेंगे सारी बाते हो कोई question number 3 की question number 4 की और बढ़ते हैं देखिए बैलेंडी और जो 2023 एवार्ड है देखिए ये एवार्ड का नाम है हिंदी इंगली से कोई लेना देना है नहीं मैसी है ना इनको जो है ये अवार्ड दिया गया है मैसी को और याद रखिए ये जो है आठ वीवार 8 ताइम जो है इनोंने ये पुरुसकार जीता हुआ है कितने टाइम एड ताइम तो ये बहुत important सवाल है सबसे individual जो है price दिया जाता है put wall में सबसे अच्छा परदर्शन करन वाले को तो राइट अनसार आपका क्या हो जाएगा option number B अगले question के और हम लोग बढ़ेंगे उसे पहले आप मेसी की फोटो भी देख सकते हो profit के साथ अगले question के और हम लोग बढ़ेंगे next question थोड़ा सा दुख देगा आपको global hunger index में यानि की पूरे 20 में भारत की ranking कितनी है तो 28% लगबग लगबग अगर मैं to be precise बोल दूँ तो 29% लोग जो है यहाँ पे भूखे सो रहे हैं भूख जो है उनको तीनों वक्त का खाना नहीं मिल पा रहा है तो इंडिया में ये problem है और इंडिया की ranking के बारे में पूछा गया है तो याद रखेगा इंडिया की ranking है triple one या जाओंगा यहां से मैंने आपको बताया था कि इंडिया की ranking फीपती थी और हम लोगों ने total 111 जो है medal यहां से जीता था चलिए अगले question के और हम लोग बढ़ेंगे यहां से उससे पले ना यहां से आप जो है इसे देख सकती हो ठीक है इंडिया ने अपनी जो ranking है चार अस् time assignment about जो है किसे दिया गया है तो देखिए सत्यजीत रे बहुत बड़े जो है इंडिया के जो है यह जो क्या थे कहानी कहने वाले अच्छली यह सिनिमा के द्वारा जो है डारेक्टर थे यह producer थे music director थे each and everything मतलब बोलता है ना कि one man army यह बहुत काम किया करते थे यह थी अतूलनिय योगदान देते हैं यानि कि incredible जो है performance देते हैं cinema अपने direction के द्वारा acting के द्वारा या फिर singing के द्वारा तो उनको यह समान दिया जाता है तो फिलाल इसका सही जवाब हो जाएगा option number A Michael Douglas को जो है यह award मिला हुआ है कि इनको मिला हुआ हुआ है Michael Douglas याद रखे यानि कि जो सबसे बढ़िया खिलाड़ी है पूरस वर्ग में वो कौन खिलाड़ी है यह आपको बताना है तो देखे इसका सही जबाब जागा सुमन गिल सुमन गिल को याद रखना है जन्वरी में भी जन्वरी 2023 में भी जो है ICC के दौरा सबसे best man's player का award दिया गया था यहां से आप जो है सुमन गिल की फोटो भी जेख सकते हो और यह question बहुत ही भी भी आई है क्योंकि exam बहुत सारे November December में होने वाले है तो October वाला जो है actually September का है बट यह announce जो है October में किया जाता है ठीक है next question क्यों बढ़ेंगे भारत की पहली semi high speed छेतरी है रेल सिवा का नाम आपको बताना है what is the name of India's first semi high speed regional rail service तो देखिए सबसे पहले न इसे एक 17 km वाले railway track पे जो है इसका प्रसिक्चन किया गया आई मीन जो है से देखा गया ठीक है टेस्ट लिया गया गया इसका लेकिन इसका जो मुख्य मक्सद है इसका जो मैन मोटो है परप करेगा तो 81 km के distance को ये कभर करने वाला है कितने 81 km को और ये दिल्ली गाजियाबाद और मेरट का जो corridor है जो से ये 81 km को करेगा ये कब तक हो जाएगा देखिए 2025 तक जो है इसे बना लेने का कर लेने का जो है सरकार का मनसा है सरकार की मनसा है कि ये इतने दिनों तक इसे कर ल भी हम लोग जो है moon mission वागरा भेजते हैं तो Indian नाम के साथ भेजते हैं लेकिन इसका नाम Rapidex रखा गया है क्योंकि ये semi high speed train है हो सकता है कि इन future इसका नाम बदल दिया जाए और कोई भारतिये नाम ध्रूब या कुछ और भी नाम रखा जाए फिलाल Rapidex आपको नाम याद है आगे अगर कुछ change होता है तो definitely I will update you यहां से आप जो है इसकी फोटो देख सकते हो Rapidex की NCRTC देखिए question मैं आप से पूछ लेता हूँ इसका full form आप लोग नीचे comment section में बताईएगा भारत के railway minister कौन है नीचे comment section में ये भी आपको बताना है अगले question के और हमलोग बढ़े तो देखी ये तेलंगाना में celebrate किया जाता है option D आपका सही जवाब होगा अब बात आती है कि ये तैवार जो है किसलिए मनाया जाता है तो यहां से आप photo देखो क्या बहतरी picture आपको देखेगी South Indian में जो भी जो है festival को celebrate किया जाता है na full का incredible जो है उसमें योगदान रहता है भारती है North में भी या फिर South में भी जहां भी हो इंडिया में फूल का तो contribution रहता लेकिन South में आप देखना वहां की जो महिलाएं है वो भी जो है फूलों को अपने जूड़े में लगाती है तो that is very native to South South के बारे में यहां पर बात की जा रही है फिलाल तेलंगाना के बारे म में पूछा भी जा सकता है तो देखिए वो बोडे ममा है ठीक है यह बतु कम्मा है और एक तेवार का नाम है बडु कम्मा ठीक है हिंदी में मैं लिख रहा हूँ आप इससे जो है समझ लेना ठीक है बडु मम्मा ठीक है इससे आप जो है समझ लीजेगा चलिए अगले question के लोग बढ़ेंगे next question आपके सामने यह रहा हाल में ही सरसोती सम्मान सरसोती एवार्ड जो है किसे दिया गया है सबसे पहले सरसोती एवार्ड जो है याद रखेगा बिरला foundation के दौरा दिया जाता है बिरला foundation जी हां बचपन से आप टाटा बिरला का नाम सुन रहे हैं वही बिरला की बात की जा रही है बिरला जैनी कि Peter England का जो आप सच या print या फिर कोई और product खरिते हो कपड़े वाली Peter England Lewis की यह ब्रांडेटиль कमपनी जो है इंडिया में बिरला कमपनी लाती है और idea का यह То idea जो जो c Goes anim करते हो अभी aos ले और व wed 2022 से किसा सμभान्त किया गया, देखें, ये 22 का सवाल है, लेकिन पूछा 23 में गया है, क्यों कि बाद करूँ कि सबसे पहले सरोसिती सम्मान किसे दिया गया था तो अमिता बच्चन के पिताजी का नाम आपको याद रख लेना है हरिवन्स राय बच्चन हरिवन्स राय बच्चन को जो है ये पुरुस्कार दिया गया था पहली बार में ठीक है चलिए यहां से जो आप इसकी फोटो भी देख सकते हो केके बिरला फाउंडेशन आपको यहां से पीछे से जो है दिखाई दे रहा होगा ठीक है चलिए अगले कोश्चन के और अमलोग बढ़ेंगे अगला कोश्चन देखे क्या है बिस्व बैडमिंटेन रैंकिंग में जो डबल पेयर है डबल पेयर जो जो है भारतिये जोड़ी का नाम आपको बताना है जिसने पहली रैंकिंग हासिल करी है यह जो है ना यह कोश्चन किसी ना किसी एक्जामेट डेफिनेटली पुछा जाएगा इसे भी भी आई आई आप चो है याद कर लीजे देखिए स्वात्विक साई और चिराक से ठी यह नाम आपको याद रखना है इन दोनों ने मिल करना बहुत नाम कमाया है अब मैं इनक इनके द्वारा जो है पहला जो पुरुषकार जो जीता गया है जो डबल से नोंने जीता है वो है स्विस ओपन पहला पुरुषकार हो क्या स्विस ओपन दूसरा पुरुषकार जो है इनोंने जो या फिर जो ओपन जीता है उसका नाम है इंडोनेशिया ओपन आप जो है प कुजकार के बारे में इनके बारे में आपको याद रख लेना है यां से आप इनकी फोटो भी देख सकते हो चलिए अगले कोशन के वरूम लोग बढ़ते हैं जो Summer Olympic है 2028 में यानि कि Grissman Kalin Olympic 2028 में होने वाला है इस Olympic में किन पांच अलग अलग खेलों को सम्मलित किया गया है तो सबसे पले याद रखिए सबसे हाइलाइटेड है किर्केट किर्केट को जो है इसमें सामिल कर लिया गया है तो आंसर तो किर्केट होगा ही बट आपको रुखना है ये पहला भी आंसर सही है baseball को भी सामिल किया गया है, softball को भी और flag football को भी सामिल किया गया चार तो आपको मिल गए, एक जो इसमें आपको नहीं दिखेगा, वो है lorex, इसको भी स्क्वास को भी सामिल किया गया है, तो total 5 हो गए और इसका सही जवाब क्या जाएगा, option number E, सभी यहाँ पर answer हो जाएंगे, ठीक है, चलिए अगले question की और बढ़ेंगे, यहाँ से जो है, अलग अलग जो यह actually to be precise में बात करूँ, तो यह जो है, यह poster जो है release की गए थी, किसके दोर Olympic Committee के दोरा, आगे बढ़ेंगे question की और, कि स्टोफर, लक्सन जो है, किस देश के प्राइम Minister है, उनको जो है, प्राइम Minister जो है, अभी हाल में appoint किया गया है, तो देखिए, Australia इसका जबाब बिलकुल नहीं है, तंजान या Myanmar भी नहीं है, Myanmar में तो भी military coup हुआ है, actually अभी नहीं यह बहुत पहले हुआ है military coup वहाँ पे, आर्मी ने take over कर लिया है, सरकार को आनसान सू की वहाँ पे सरकार थी फिलाल इसका सही जबाब जाएगा, न्यूजलेंड न्यूजलेंड में यह बन चुके हैं सबसे पहले एक और बात याद रखना है, न्यूजलेंड में पार्टी कहां से और भी अलग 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 दिसो मैं आपको जो है देखने को मिलेगा, नीचे कॉमेंट करके बताएगा, यहां से जो है आप इनकी फोटो देख सकते हूँ, चलिए अगले question के और हम लोग बढ़ेंगे, when is world food day celebrated, विसू खायच दिबस कब मनाया जाता है, 16 अक्टूवर, 26 अक्टूवर 8 अक्टूवर या फिर 14 अक्टूवर को तो देखे इसका सही जवाब क्या हो जाएगा 16 अक्टूवर को हम लोग world food day celebrate करते हैं लेकिन, मैं आपको बता हूँ, यह question examine नहीं आएगा बड़ा ही असान सवाल है, question आजकल थीम वाले पूछे जाते हैं आपसे पूछ लिया जाएगा, world food day 2023 का जो है थीम क्या था या फिर इसका जो है logo क्या था, इसका जो है नारा सिलोगन क्या था देखिए, भुखमरी को हटाना, यह तो आपको अब्यसी बात है, पता ही है लेकिन इसका जो सही जबाब हो जाएगा, इनका जो थीम था, वो था water is food, ठीक है, water is food, आप बोलोगे, पानी जो है, खाना कब से हो गया water is life, and इसका जो एक और स्लोगन है leave no one behind, यह भी आपको याद रखना है, leave no one behind, ठीक है no one behind, यहनि कि किसी को पीछे नहीं छोड़ना है, सभी को जो है खाना, पानी, स्वक्ष, पानी जो है, सबको मिले, यही इसका लोगो था theme था, यहां से आप जो है, world food day का जो है, solar tour को मनाया जाता है यहां से आप जो है, अलग-अलग सबजियां, बैगन, टमाटर वगएरा, अंडा वगएरा आपको दिख रहा होगा या फिर गाजर, सेव, सब कुछ दिखाई दे रहा होगा अगले question क्यों लोग बढ़ेंगे, अब आपको देखिए question क्या पुछा गया है ISO certified, बहुत जगा पर आप जाते हो, ISO certified देखने को मिलता है यानि कि यह quality product की बात की जारे है, मैं question आप लोगों से पूछता हूँ एग mark, एग mark जो है, आपको अलग-अलग food में दिखेगा आपको बताना कि एग mark जो है, वो किस चीज की guarantee देता है पहली बात, दूसरी बात, ISO certificate जो है, किसे मिला है उस पहले police station का नाम बताना जिसको यह पुरुसकार दिया गया है तो सबसे पहले, यह तो मैं सिधा answer आपको बता देता हूँ यह है महिला police थाना बोबाल, यानि कि women's police station बोबाल को यह पुरुसकार दिया गया है अची बात है, लेकिन जानने वाली बात किया ना, कि यह जो ISO certificate है, टोटल 160 country में जो है, इसे बाटा जाता है वहाँ पे अलग-अलग product को test किया जाता है, I mean test या फिर verify आप समझे लो verify किया जाता है and then winner को announce किया जाता है, और यह certificate मिल गया और आप फिर से बुरे काम करने लगो या फिर यहाँ पे महिला थाना में बैबस्ता ना हो, पुलीस यहाँ इस थाने में जाओ, आपको पानी ना मिले, टॉलेट ना मिले अधरबाइच इसको terminate कर दिया जाएगा, तीन साल के लिए दिया जाता है, तो फिलाल जो पुलिस स्टेशन भोपाल का वुमेंस पुलिस स्टेशन है, महिला थाना है, उसे तीन साल के लिए ये पुरुषकार दिया गया, यहां से जो आप इसकी फोटो भी देख सकते हो, और पीछे बेग्राउंड मैपको यहां पे ISO Certification जो दिखेगा, और यहां के जो पुलिस की करमचारी है, महिला पुलिस जो भी है, उन सभी को सैल्योट है, प्लीज इसी तरह continue करते रहिए, और भी महिला थाना में यह होना चाहिए, अगला question है, वेर बाजदा वर्ल्ड हैल्थ सम्मीट 2023 हैल्थ, यहनि की, विस्व स्वास्त सिखर सम्मेलन कहां पे आयुजित किया गया है, तो सीधा सीधा आंसर में बतातू जर्मनी, यह है, जर्मनी इसका आंसर सही है, option number A, लेकिन सवाल और पुछे जाएंगे, कि जर्मनी में कहां हुआ था, तो जर्मनी में, बर्लिन इसकी capital है, वहाँ पे जो है इसका आविजिन किया गया था, बर्लिन में, ठीक है, किलिर हो गए बाते, अब मैं आपसे एक सवाल पूछूँगा, जिसका नीचे comment section में आपको जबाब देना है, इंडिया के health minister कोई है, गुजरात से वो आते हैं, आप लोगों को पता है, नीचे comment करके उनका नाम बताईएगा, मुझे भी पता चल सके, विडियो आप कितने sincerely इसे देख रहे हो, यहां से आप देख सकते हो, यह summit जो है, 15-17 October को Berlin, Germany में किया गया था, ठीक है, चलिए, next question क्यों हम लोग बढ़ेंगे, अब आ रही है बात Nobel Prize की, तो देखिए, यहां से देखिए, एक नाम है, लुइस गुलू, चिनका जो है, हाल में ही निधन हो गया, उनके डेथ हो गई है, अब आपको बताना है कि उनको Nobel Prize जो है, दिया गया था, किस फिल्ड में दिया गया था, तो देखिए, लिटरेचर में इनको जो है, Nobel Prize मिला हुआ था, कब, 2020 में, एकोर पुरुसकार इनको मिला हुआ है, प्लिटलजर पुरुसकार, यह एबर्ड जो है, इनको 1999 में दिया गया था, 1993 में इनको यह एबर्ड दिया गया था, ठीक है, बहु़ सारे लोगों का तो, 2023 में भारत की रैंक क्या है अगर मैं बात करूँ Global Pension Index की दखिए Pension वाला वर्ड पे ध्यान देना आप अलग-अलग देशों में Pension दिया जाता है तो फिलाल इसका आंसर क्या हो जाएगा इंडिया की रैंकिंग है 45 आपको पता है इससे पहले इंडिया 41 पोजिशन पे था लेकिन ये लुड़क कर जो है 45 में नमबर पे आ गया है हम लोगों को definitely इस पे काम करने की जरूरत है सबसे पहले तीन देशों की अगर मैं बात करूँ टॉप 3 कंट्री की पहले नमबर पे कौन आपको दिखेगा नीदर लेंड दिखेगा पैन पे नोडाउन कर लेजे एक्जाम में पूछा जा सकता है टॉप पे कौन रहा था दूसरे नमबर पे कौन रहा था भईया तो Iceland दूसरे नमबर पे कौन रहा था तीसरे नमबर पे कौन रहा था तो Denmark यह तीन नामना हर जगा पे यह जो आपका Peace Index है वहां भी आपको यह दिखेगा security के मामलें पे भी यह जो है number one पे दिखेगा ठीक है अगले question के और हम लोग बढ़ते है next question आपके सामने ये रहा हाल ही में राज के जो डंपा tiger reserve में Todd की बात हो रही है Todd जो है has been discovered in डंपा tiger reserve in which state किस state में जो है ये Todd दिखा है Todd का मतलब होता है medak आप पहले ही समझ चुके होगे लेकिन वो medak नहीं जो बरसात में tatter करता है इस medak को देखोगे तो किनी को डर भी लग जाए यहाँ पे देखो raid raid जो है आपको यहाँ पे इसके उपर में बिंदी दिखाई बढ़ रहा होगा ठीक है तो ये जो है याद रखिए ये तीसरा परजाती खोजा गया था इससे पहले दो और खोजे जा चुके हैं ये तो answer miserum होगा ये तीसरा miserum में मिला है लेकिन इससे पहले दो जो है न मेघाला में मिल चुके है कहाँ पे मेघाला या में ये मिल चुका है ये भी आपको याद रखना है चलिए अगले कोशन के और मिल बढ़ेंगे next question आपके सामने ये रहा नागा लेंड के किस जिले में पहला medical college open क्या गया है in which district of नागा लेंड has the first medical college been open तो देखिए इसका सही जवाब है कोहिमा आपको जानका राष्चाज होगा कि भारत के आजात हुए 70 साल से ज़्यादा हो चुके है लेकिन नागा लेंड में एक भी medical college नहीं था फिलाल कोहिमा में पहला medical college कोला गया है यहाँ पे total 100 seat होंगे बाद में से बढ़ाए भी जाएगा वो अलग बात है एक और बात नागा लेंड के जो chief minister था है उनका नाम है नैफरी रियू एक्जाम में ये भी पूछा जा सकता है प्लीज नोट आउन आपको कर लेना है यहाँ से आप इसकी photo भी देख सकते हो ठीक है चलिए अगले question के और में लोग बढ़ेंगे next question आपके सामने ये रहा पहले आठ से नो बार साहित मुझे अच्छे से याद नहीं है लेकिन आठ बार तो definitely आठ साथ बार जो है ये लगातार MLA रह चुके हैं उसके बाद जो है पिछले election में ये हार चुके हैं जारकंड में एक रवायत रही है कि जितने बार भी पिछला जो है नेस्ट कोश्चन की और हम लोग बढ़ते हैं नेस्ट कोश्चन देखिए आपसे पूछा गया है मैडम कमिशनर वो जो बुक है किसके दौरा लिखी गई है इस बुक के author यानि की writer का नाम आपको बताना है बहुत ही popular बुक है इसका reason क्या है न अजमल कसाब आप सभी लोगों ने कसाब के बारे में सुना होगा जिन्होंने Mumbai attack यानि कि जिसे Mumbai attack को 26-11 के नाम से भी जाना जाता है तो 26-11 के attack में जो कसाब था वो एक मात्र terrorist था जिसे हम लोगों ने जिन्दा पकड़ा था तो इस terrorist को जो है इसे रखा गया था तो ये जो Commissioner है Madam Commissioner उन्होंने अपने जो Office के Work है यानि कि अपने tenure में जितने भी चीजें उन्होंने करी है देखा है, समझा है, पढ़ा है उसको इस Book में पिन डाउन कर दिया है लिख दिया है ठीक है, पिन डाउन कर दिया है अगले सवाल के और हम लोग बढ़ेंगे उससे पले आप यहां से जो है इनकी फोटो भी देख सकते है और Book की जो Cover Picture है वो भी आप यहां से देख सकते हो ठीक है? चलिए अगले सवाल के और हम लोग बढ़ते हैं Next Question आपके सामने रहा अब आपसे पुछा गया कि recently जो है disaster management का जो golden peacock award है किसे दिया गया है golden peacock award जो है 2023 से किसे सम्मानित किया गया आपदा प्रवंधन की बात की जा रही है यानि कि disaster management की बात की जा रही है तो यह पुरुसकार किसे मिला हुआ है तो इसका सही जवाब है REC limited किसे दिया गया है REC limited को दिया गया है अब question यह भी पुछा जा सकता है कि REC की establishment यानि कि इसके अस्थापना दिबस का बैतो 1991 में ये जो है अस्थापना इसके की गई थी पहली बात दूसरी बात अब देखिए ये काम कैसे करता है तो देखिए यहां से आपको जो है इसके बारे में स्लाइड में बिलेगा यहां से देखो पीछे आपको टाटा का लोगो बगारा दिख रहा होगा अब यहां से एक और आपको लोगो दिख रहा होगा World Gold Council यानि कि जो finance में जो उतल पुतल आती है नेशन के दोरा जो है किस गाउं को पुरुषकार दिया गया है World Tourism Organization के और से देखिए यह उस गाउं को पुरुषकार दिया जाता है उस विलेज को पुरुषकार दिया जाता है जो अपने culture को अच्छे से promote करता है पहली बात दूसरी बात इको फ्रेंडली और यहां पे पॉल्यूशन वगैरा ना हो और गाउं में जो है electricity हो अच्छे से और भी जो देखने के सुन्दर स्थान वो तो definitely हो नहीं चाहिए तो दिया किसे गया है तो गुजरात को यह जो कक्च का रन है उसे दिया गया है आप यहां पे एक बार जरूर जाइए अब यह बात करें अगर मैं World Tourism Organization की इसकी अस्थापना कभ हुई थी 1975 में 1975 में इसकी अस्थापना 1975 में हुई थी कहां हुई थी तो इसका headquarter आपको मिलेगा Spain में पेन पेपर पे आप इसे नौट डाउन करते जाएए ताकि किसी भी तरह की कोई भी दिक्कत ना आए चलिए अगले सवाल की और हम लोग बढ़ेंगे यहां से कच का रंक की फोटो आप यहां से देख सकते हो क्या बहतरीन आपको इमेज दिखेगा इसे जो है इसे जो है white desert भी कहा जाता है यहां पे जो है salt के आपको जो है यहां पे बालू बगएरा वो salt का दिखेगा यहां से मोदिजी की फोटो है दखो यहां पे ऊटके माध्यम से यह जा रहे है तो यह सब जो है safारी बगएर आप कर सकते हो और ये जो handloom है, यानि कि hand के द्वारा जो बनाए गए handicraft हैं, ये भी आप purchase कर सकते हो, रात का जो नजारा है, night का जो नजारा है, वो आप यहां से देख सकते हो, तो गुजरात के आसपास वाले लोग अगर कोई गए हैं, तो नीचे comment करके बताईएगा, ताकि आपके आसप बात है, ब्राण मिजडर जो है, नेशनल election commission ने किसे बनाया है, किसे बनाया है, तो देखिए, आम तोर पर जो celebrity होते हैं, यानि कि बड़े-बड़े sports person, या फिर, या actor हो गए, उन्हें जो है, ये बनाया जाता है, फिलाल मैं अगर बात करूँ, currently की, तो अब भी, जिसे बन मुख्य हैं, मुख्य हैं, वो कौन है, तो देखिए, इसका सही answer क्या हो जाएगा, इससे पहले देखिए, अच्छली मैं पहले इसका answer बता दू, राजीब कुमार, इनका नाम क्या है, राजीब कुमार जो है, अभी हमारे election commission के क्या है, चीप है, ये मुख्या है, इन्हें क आपको निरवाचन आयो की photo भी दिख रही होगी, अगले question क्यों अमलोग बढ़ेंगे, अब आपसे पूछा गया है कि women's team, इंडिया की जो women's cricket team है, उनका coach किसे बनाया गया है, इर्फान पठावन, अमूल मजुमदार, धिनेश का अर्तिक, VBS लक्षमन्तो, देखिए, इस captain है वो कौन है तो आपको पता होना चाहिए, हर्मन परीत कौर जो है, यहाँ पे इस team की क्या है, leader है, captain है, चलिए अगले question की और अमलोग बढ़ेंगे, next question आपके सामने, यह रहा, the famous जामरानी डेम, यह जो multi-purpose के लिए project है, आपको बताना है किस state से यह सम्मंदित है, बहु इसे UK बोलते है, United Kingdom मत समझ लेना, उत्रा खंड इसका सही जवाब है, अब देखिए, इसका काम क्या है, यह agriculture के लिए जो है, irrigation का काम करेगा, सिचाई का काम करेगा, यह बात आपको याद रखनी है, और एक और बात है, UK यह जो प्रयोजना बनाई जा रही है, सिर्फ उत्र खंड में बनाई जा रही है, लेकिन इसका काम सिर्फ UK में नहीं होने वाला है, इससे फायदा UK के लोगों को भी मिलेगा, और UP के लोगों को भी इसका फायदा आपको देखने को मिलता है, दोनों जगों के लोगों को इसका फायदा देखने को मिलेगा, ठीक है, स्टार्ट question क्यों हम लोग बढ़ते हैं next question आपके सामने ये रहा recently juniper tree actually यहाँ पर tree का spelling wrong है बट कोई बात नहीं इसे जो है declare किया गया है state tree किस राज का जो है राज की पेड जो है इसे गोसित कर दिया गा union territory की बात की जारी है तो देखिए इसका सही जवाब हो जाएगा लड़ाक सीधा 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 बात है देखिए लड़ाक अभी हाल में ही यूटी बना हुआ है और इससे पहले लक्षदीप, पुद्धिचेरी और जमु कस्मीर भी हाल में यूटी बनाऊ है तो फिलाल इसका सही जवाब क्या हो जाएगा लदाक अब देखिए ये जो जुनिपर पेड़ है ना ये बहुत ही इंपोर्टेंट है एक्जाम में साइद आपसे ये पूछ ही लिया जाए अब ये जुनिपर पेड़ के बारे में थोड़ी बहुत बातचित कर लें देखिए ये पेड़ ऐसा आपको दिखेगा इस पेड़ की खासियत क्या है ये मसाले के काम में भी आता है मिर्च के भी काम में ये आता है तो और बहुत सारे जो है मेडिसिन के तौर पर भी इसका पेड़ का इस्तिमाल किया जाता है लदाक में ये आपको मिलेगा अगले क इसका नाम है और को बताना है कौन सी जो rare species है यानि कि दुर्लब पर जाती है उसका नाम आउपको बताना है तो देखिए इसका। एसका सही जवाब हो जाएगा यह बटरफ्ला है यानि कि तितली है अभी आपको कहां मिलेगा हिमाचर परदेश में यह आपको देखने को मिल जाएगा और याद रखेगा North India के कुछ-कुछ पार्ट में आपको यह देखने को मिलेगा यह बहुत ही rare इसलिए है कि यह पहली बार इसकी picture जो है सामने आये पूरे world के सामने यहां से मैं photo आपके सामने भी रखोंगा यहां से जो है इस butterfly की आप जो है photo देख सकते हो ठीक है अगले question की और हम लोग बढ़ेंगे next question आपके सामने यह रहा अगला question देखिए क्या पुछा गया है BIM stake में जो है recently जो है secretary किसे बनाया गया यह question इतना important क्यों है कि पहली बार किसी भारतिय को किसी इंडियन को जो है यहां पे secretary बनाया गया है तो यह question हो सकता है कि सिर्फ current events का ना हो statics GK के तोर पे बन जाए BIM stake का जो है पहला मास अचिप यानि कि secretary general किसे बनाया गया है इसका सही जवाब क्या हो जाएगा इसका सही जवाब हो जाएगा इंद्रमनी पांडे यानि कि option B आपका जो है सही जवाब हो जाएगा और यह पहले इंडियन है याद रखेगा BIM stake में आपको 7 countries देखने को मिलेगा इंडिया, भूटाउन आपको बंगला देश जो है Thailand भी इसमें देखने को मिलेगा और भी countries है और इसकी formation हुई थी 1997 में 1997 में इसकी नीव रखी गई थी यहाँ से जो है आप इंद्रमनी पांडे की फोटो देख सकते हो अगले सवाल की और मुलक बढ़ेंगे World Polio Day हर साल जो है कब celebrate किया जाता है World Polio Day की बात करें तो इसे 24 अक्टूबर को celebrate किया जाता है याद रखेगा 2016 में इंडिया को Polio Free Country जो है घोसित कर दिया गया था WHO के द्वारा ठीक है अब मैं आपसे क्वेशन पुछोंगा WHO का फुल फॉर्म इसका जो है establishment इयर कब था इसके अभी जो CEO है या फिर आप इसे जो है Director General बोल दो वो कौन है नीचे कॉमेंट करके बताएगे का WHO का Headquarter यानि कि मुख्याले कहां पे है ये भी आपको बताना है फिलाल अगले question की और हम लोग बढ़ेंगे उसे पहले यहां से आप 24 अक्टवर को World Polio Day celebrate किया जाता है और यहां पे लिख दिया गया है Stop Polio Vaccinate यानि कि वैक्सिन लीजिए बच्चे को दो बुन्द जो जिंदगी के हैं जरूर पिला है आसपास के बच्चों को जो है आप इंकरेज करें अगला सवाल की और हम लोग बढ़ेंगे तरह रिसेंटली हैल्ड एंथिरियम फेस्टिवल जो एंथिरियम फेस्टिवल है महतसब है किस राज में मनाया गया है आपसे यह सवाल पूछ लिया गया है तो देखिए इसका सई जवाब हो जाएगा मिजोरम यह जो मिजोरम है मिजोरम का जो स्टेट के जो परियाटन विभाग है I mean टूरिजम जो मिनिस्टरी है उन्होंने यहाँ पे देखिए फूलों को यह जो फ्लार है उनको पर्मोट करने के लिए जो है इस फेस्टिबल का आयोजन किया गया है बीचतर को भी बढ़ावा देना है यह भी बात आपको याद रखना है कि यहाँ पे किलचर को भी प्रमोट किया जाएगा दोनों चीजों को फ्लार और culture को promote किया जागा, यहां से जो है फोटो भी देख सकते हो, यहां पर महिलाएं जो है, अपने सर के उपर में अगर आप देखोगे, तो यह फूलों का जो गुच्छा आपको देखने को मिलेगा, इसका सही जवाब क्या हो जाएगा, मिजोरों, चलिए अगले question क्यों लोग किस country का चकरवाती, जो cyclone है, इसका नाम दखी है, अचलि होता क्या है, कि यह जो अलग-अलग cyclone आते हैं, अलग-अलग country के द्वारा इसकी announcement की जाती है, यहने कि इस country का स्ट्रों यह है, यह है, यह नाम जो है, हर country को रखने का मौका मिलता है, तो हामून जो है, इस बार इ military exercise किया गया है, जिसका नाम है हरिमो सक्ती, 2023, अब आपको बतायाना है कि किन दो armies के बीच में, यहने कि दो थल सेना के जो अध्यक्षे हैं, या फिर उनकी जो फौजी हैं, उनके द्वारा यह काम किया जाएगा, आपको बताना है किस-किस country के बीच यह हुआ है, तो इंड प्याद रख लेना, राजपूद बटालियन जो है, यहाँ पर पाटिसिपेट करेगी, यहाँ से जो है, इंडो-मलेशिया जो है, इंटेक्रसाइज की फोटो भी आप यहाँ से देख सकते हो, यहाँ पर इंडियन और मलेशियन आपको दिख जाएंगे, चलिए अगले question के इसे भी समानित किया जा चुका है, पदम सिरी जो है, इनको दिया जा चुका है, पदम सिरी से समानित किया गया है, यह रहने वाले थे, अमरी सर के, और यह क्रिकेटर थे, spinner मैंने आप लोगों को पहले बता दिया है, अमरी सर के यह रहने वाले थे, इसका answer क्या हो जाएग एक्चुली ये women's होगा नहीं एक्चुली women जो है खुद से ही एक polaral word है यहाँ पे s wrong है और 8 ideas of India की बात की जा रही है अब आपसे पूछना है कि यह जो पुस्तक है किसके दोरा लिखी गई है author का नाम आपसे पूछा गया है रितु मैनन इसका सही जवाब हो जाएगा option D जो है रितु मैनन के दोरा ये book लिखी कई है जिसमें जो महिलाओं के बारे में जो है ideas के बारे में यहाँ पे बात की कई है यहाँ से आप रितु मैनन की photo भी देख सकते हो और book की cover picture भी देख सकते हो nationalism के बारे में ये book में आपको देखने को मिलेगा अगला question देखिए क्या है who has been appointed chairman and managing director यानि कि CMD जो है railway catering और tourism corporation यानि कि IRCTC का जो है chairman किसे बनाया गया है किसे बनाया गया है chairman तो संजे कुमार जेन यहाँ से जो है option number D जो है आपको दिख जाएगा देखिए आप जो railway में चाय वगएरा पीते हो बहुत ही खराब चाय होती है बट वो बहुत ही पानी वाला चाय होता है तो इसका answer क्या हो जाएगा संजे कुमार जे D इसका सही जबाब हो जाएगा IRCTC को जो है बहुत कुछ काम करना है अगले सवाल के और में बढ़ेंगे United State Grand Prix 2023 का जो है खिताब किसने जीता है तो देखिए इसका सही जबाब जाएगा Max Weapon इससे पहले भी जो है यह बहुत सारे पुरुसकार जीत चुके हैं पंदरवी पुरुसकार यह है इनकी इस सीजन की रहने वाली है तो बहुत यह important है एक्जाम में आपसे पूछा जाएगा इनकी फोटो भी आप देख सकते हो जो current affairs मेरे चैनल पर देख रहे हैं अप सभी का यह चैनल है वहाँ पर मैंने इनके बारे में डिसकस किया हुआ है अगले question के और में लोग बढ़ेंगे which company has recently launched DG Kavach to avoid online scam यानि की online जो scam हो रहा है उसे रोकने के लिए किस platform ने जो है एक कवच के नाम से DG Kavach के नाम से एक program launch किया है तो देखिए meta Meta किसकी parenting company है तो facebook, instagram, whatsapp यह सब की parenting company कौन है Meta याद रखेगा Mark Jagar Work जो की एक जूइस है उनके द्वारा यह चला है जाता है दूसरी बात Google की बात कर रहे है और इसका answer भी Google होगा और Google की जो company है Google जो है किसी एक company का पाट है जैसे YouTube Google यह सभी एक ही company के पाट है उस mother company का नाम बताना जैसे Facebook, Insta, Whatsapp Meta की है उसी तरह से Google, YouTube जो है किसका पाट है नीचे comment करके आप लोग जबाब दीजिएगा तो देखे गूगल नहीं यह launch किया है यहाँ से आप photo देख पाओगे Digi Kavach A Google Initiative यहाँ कि Google जो है लोगों को online scam से बचाने के लिए यह काम करने वाला है अभी हाल में ही जो एक spiritual guru है यानि कि अध्यात्मिक guru है जिनका नाम है बंगारू, आदिलगर इनकी जो है death हो गई थी अब देखे इनके जो followers है इनको मानने वाले लोग है इनको अम्मा के नाम से बुलाते थे किसके नाम से बुलाते थे अम्मा के नाम से बुलाते थे इनकी death हो गई हाल में ही अब आपको बताना है कि इसका answer क्या होगा तो देखे 2019 में 2019 में जो है इनको पदम स्री से भी सम्मानित किया गया था तो यह question नहीं हो सकता है कि आए लेकिन आपसे पूछ दिया जाएगा उस गुरू का नाम आपको बताना है जिनकी हाल में ही death हो गई है ठीक है चलिए आगे बढ़ेंगे अगले सवाल की और next question आपके सामने यह रहा यहां से आप इनकी फोटो भी देख सकते हो अगले सवाल की नई दिल्ले में आयोजित किया गया है कहां पे आयोजित किया गया है निव देली में यानि कि option 20 का सही जवाब हो जाएगा ठीक है अब देखिए यह जो है सबसे पहले में आपको फोटो ही दिखा दू ताकि आप चीजों को और अच्छे से समझ पाओ देखिए इस military exercise में मैकेन इंडिया यानि कि जो वैपन वगरा है इंडिया में कैसे बने और इंडिया की जो है कैसे समरीध हो इसके बारे में चर्चा की गई है तो इसका सही जवाब क्या हो जाएगा option number यहां से आपको जो है निव देली में यह देखने को मिलेगा और यहां से हमारे defense minister यानि क किसे सम्मानित किया गया है ठीक है अगले question की यहां से देखिए award for global leadership से सम्मानित किया गया है उस व्यक्ति का नाम आपको बताना है तो देखिए डी वाई चंदरचूर जो की अभी हमारे क्या है cheap justice of India है यानि कि supreme court के जो है मुख्या यही है इनी के द्वारा जो है सारे अगले question की और बढ़ेंगे global innovation index 2023 में भारत की rank क्या थी अगर मैं बात करूं इसकी तो इसका सही जवाब हो जाएगा 40 हम लोग पहले जो है इससे पहले जो है 40 यानि कि 2022 में भी इसी rank में थे हम लोगों की ranking में कोई improvement नहीं आई है लेकिन जहां थे वहीं पे हैं total 132 country यानि कि 132 countries का data यहाँ पे release किया जाता है उसके बाद जो है decide किया जाता है ठीक है पहले नमर पे कौन रहा था ये भी exam में आपसे पूछ दिया जाए तो याद रखेगा Switzerland पहले नमर पे था दूसरे नमर पे आपको कौन मिलेगा दूसरे नमर पे आपको Sweden मिलेगा तीसरे नमर पे कौन मिलेगा आपको America मिलेगा तो यह जो है नाम आप make sure की याद रख लो ठीक है यहां से जो है इंडिया के ranking 40 आपको दिख रही होगी और यहां से देखो Global Innovation Index 2023 किसे हराकर जीता है तो देखिए runner of team जो रही थी उसका नाम है सौरास्ट उसका नाम क्या है सौरास्ट इसका सही नाम है और इससे पहले भी यह सेम काम 2022 में भी हो चुका है सौरास्ट यहां पे जीत चुका है यहां से आप जो है champion की फोटो देख सकते हो अगले सवाल के और वैलेंट है वो यह 32 साल से कम के जो भी एक्चुली यह रामा नुजन के सम्मान में जो है एवार्ट दिया जाता है तो जो 32 साल से कम के हैं उनको यह गनितागी को यानि की mathematician को यह सम्मानित करते हैं तो इसका सही जवाब हुजाएगा option number D रुई की सियांग जोंग को यह सम्मान दिया जा चुका है यहां से आप इनकी फोटो भी देख सकते हो अगले सवाल के और मेलोग बढ़ेंगे देश का जो पहला वेट ए मिनट देश का जो पहला दिब्यांग खेल सेंटर है अटल विहारी वाजपाई यह आपको कहां पे म मिलेगा इंडिया फर्स्ट दिब्यांग स्पोर्ट सेंटर जो है वो आपको मिलेगा मध्य परदेश में मध्य परदेश में है इसका सही जवाब क्या हो जाएगा MPN की आप्सन नंबर सी इसका सही जवाब हो जाएगा और अगर मैं बात करूँ टूभी परदेश की मध्य परदेश में यह कहां होने वाला है तो याद रखिएगा यह आपको गवालियर में देखने को मिलेगा यहां से आप इसकी फोटो भी देख सकते हो यहां पे जो दिब्यांग जन है वो खेल वगेरा कर सकते हैं नेक्ट कोशन की और में बढ़ेंगे जो प्रित पक्ष मेला है वो कहां पर आयोजीत किया जाता है तो बड़ा ही असान सा सवाल है यह गया में किया जाता है कहां पर किया जाता है गया में गया के बिहार में यह आपको प्रैक्टिस करने को मिलेगा कहां पे तो फल्गू नदी के किनारे ये भी आप याद रखेगा फल्गू नदी के किनारे आपको जो है ये practice actually ये पुरवज की आत्मा के सांती के लिए किया जाने वाला जो है हिंदु धर्म के द्वारा जो है लोग योहाँ पे जाकर करते हैं देश के अलग-अलग, इभेन बिदेश के लोग भी यहाँ पे अपने पुरुबजों को याद रखते हैं और उनका सांती के लिए यह पूजा पर किया जाता है, अब देखिए अगला कोशन है, the country is first, कार्डियोग्राफिक व्यूजियम, यह किस स्टेट में बनाया गया है, तो देखिए मानचित्र के बारे में बात की जा रही है, कार्डियोग्राफ आपसे हो सकता है कि यही कोशन पूछ लिया जा है, कि यह वर्ड किस से सम्मंधित है, किस से related है, फिलाल इसका जो सही जबाब हो जाएगा, यहां से आपको दिख रहा होगा सही जबाब, option A, यहन से आप इसकी फोटो भी देख सकते हो, अब देखिए थोड़ी से और बात जान लेते हैं, इस कला का क्या main purpose है, कि मानचित्र को हुब हुब पेपर पर जो है, बड़े से पेपर पे उतार दिया जाए, ताकि लोगों को सही से समझ में आ सके, BRO, यानि कि Belt and Road Initiative, यह जो organization है, B पे काम करने के लिए गए हुए थे, तो फिलाल इसका जो सही जवाब हो जाएगा, Lieutenant General Raghu, स्री निवासन के द्वारा जो है, उनको भी फिलाल BRO का Director General जो है, बनाया गया है, यह question था, और अगर मैं इसकी बात करूं, सुरुआत की, establishment की BRO की सुरुआत कब हुई थी, 90-60 में इसकी जो है, शुरुआत हुई थी, ठीक है, यहां से आप जो है, Lieutenant General Raghu, स्री निवासन को देख सकते हो, अगला सवाल देखे क्या है, देश का जो पहला solar roof cycling track है, यह जो है, किस state में बनाया गया है, next question है, तो देखे तलंगाना में आपको यह देखने को मिलेगा, कहा बहुत ही अच्छा initiative है, अब देखे, science के field में, नीदरलेंड का जो सबसे बड़ा सम्मान है, बड़ा prestigious award है, वो award जो है, किसे दिया गया है, देखे, जो इतिया गुपता को, यह जो है award आपको देखने को मिलेगा, option ace का जो है, सही जवाब हो जाएगा, यहां से जो है, आप आपको यह आपको बताना है, तो देखे, अमेरिका के NASA का यह जो है, mission है, यहां से आप इसकी photo दिये, देख लो, यहां से जो है, आप इसकी photo देख सकते हो, ठीक है, अगले सवाल के और में लोग बढ़ेंगे, अगला सवाल देखे, हाल में ही रही vaccine R21, matrix M, यह जो है, किस ब हो जाएगा, यहां से आप winners की photo भी देख सकते हैं, और यहां पर देखे, पीछे में आपको नेपाल का flag भी दिख रहा होगा, यहां कि नेपाल में यह जो है, आयोजित किया गया था, आगे बढ़ेंगे अगले question की और, अगला question देखे, क्या पूछा गया है, PTI का chairman किसे चुना गया है, chairperson of PTI किसे चुना गया है, तो देखिए, इसका सीधा-सीधा जवाब हो जाएगा, K.N. सांत कुमार, सांत कुमार को जो है chairman चुना गया है, यह तो हो गया, सीधा-सीधा answer, आप इसकी photo भी देख सकते हैं, इनकी जो है, आप photo भी यहां से देख सकते हैं, चलिए, अगले question की और में लोग बढ़ेंगे, next question है, RBI का जो कारी-कारी निर्देसक है, यानि की executive director जो है, Reserve Bank of India का किसे चुना गया है, तो देखिए, इसका answer हो जाएगा, मोनिश कपूर, इससे पहले 2012 से लेकर 15 तक, यह IMF के जो है, I mean जो executive committee होती है, जिसमें की वो सलाव अगरा दिया जाता ह उसमें यह सामिल थे, तो बहुत बड़ी बात है, कि अब जो है, मोनिश कपूर को यहाँ पे RBI का कारी-कारी निर्देसक चुना गया है, अगर मैं बात करूँ RBI की, तो देखिए, RBI के द्वारा जो है, बैंकों को nationalize कब किया गया था, एक जनवरी 1949 को, ठीक है, अगले question के यह किस राजिका है, तो देखिए, यह जमू कस्मीर का है, जमू कस्मीर में तीन और अलग अलग जो है, प्रोडेक्ट को यहाँ पे GI tag मिला हुआ है, वो है केसर, केसर को भी यहाँ पे GI tag मिला हुआ है, दूसरा क्या है, भनी, यानि कि सहद को भी यहाँ पे कस्मीर का GI tag मिल हुआ है चली अगले question के और में लोग बढ़ेंगे यहां से जो है पस्मीना सॉल जो हैंडी क्राफ्ट है आप यहां से देख सकते हूँ 24 तक यहां पर बने हुए रहेंगे सरकार से जो है इनका बहुत लगाब रहा और इन्होंने अच्छा से काम डिलीबर करके दिखाया इसलिए इनके कारिकाल को एक्स्टेंड कर दिया गया है इनका कारिकाल खतम हो चला था लेकिन एक्स्टेंड कर दिया गया है अगला सवाल है मुहम्मद मुईजुजु जो की किस देश के प्रेसिडेंट उनको चुना गया आपको बताना है उनका नाम तो देखिए इसका सही जबाब जाएगा मालदीप मालदीप हमारा क्या है एक पड़ोसी राज है लेकिन देखिए ये जो प्रेसिडेंट है ना ये प्रो चाइना है प्रो चाइना यानि कि ये चाइना को बहुत सपोर्ट करते हैं और इंडिया के खिलाब ये बहुत अगेंस में रहते हैं इनका कहना है ये जो है बहुत सारा जो है इनोंने जो है नारेव अगरे लगाए थे गो इंडिया गो आवार्ड जो है 2023 का किसे दिया गया है तो सीधा सीधा जवाब हो जाएगा CS Lakshmi, अमबाई के नाम से भी जो है इनको जाना जाता है और ये पुरुसकार इनको ही क्यों मिला तो देखे ये feminist writer है यानि कि महिलाओं के हक की बात करती है और महिला का क्या क्या हक होना चाहिए और जो gender biasness है यानि कि महिलाएं ये काम नहीं कर सकती है या महिलाएं बाहर नहीं जा सकती है इन चीजों को लेकर stereotype जो है उसे ये जो है तोड़ने का काम करती है इनका नाम क्या है SS Lakshmi नरिवादी महिला है ये हिंदी में नरिवादी इंगलिस में feminist उनको साहित academy से भी सम्मानित पहले जो है किया जा चुका है ये भी आपको याद रख लेना है यहां से आप इनकी photo किसोर कुमार एवाड 2022 जो है दिया गया है धर्मेंदर देवल को यानि कि धर्मेंदर जो कि आप जानते हो और ये पुरुसकार जो है मध्यपरदेश के द्वारा जो है आयोजीत किया जाता है हर साल मध्यपरदेश के द्वारा जो है एक और पुरुसकार का आयोजीत किया अगले question के और बढ़ोगे और समझ जाओगे ये देखिए राष्ट्रिय लता मेंगेसकर समान 2022 से ये भी MP के द्वारा ही जो है किया जाता है अब बात करते हैं लता मेंगेसकर समान किसे दिया गया है उत्तम सिंग को अब बोलोगे ये उत्तम सिंग कौन है अगर आपने गदर movie देखा है ये वाली नहीं पुराने वाली उसमें जितने भी गाने थे उत्तम सिंग नहीं compose किये थे यानि कि उनका ही music था उसमें उनहीं के द्वारा जो है music दिया गया था तो उत्तम सिंग जो की sick community से आते हैं उनको समान दिया गया है लता मेंगेसकर समान अगले सवाल के अगर में लोग बढ़ेंगे next question देखिए एक वीडियो जो है nobel पुरुषकार पे मैं dedicated लाना चाहता हूँ तो अगर आप लोग नीचे nobel prize comment करोगे और 20-30 comment आगे तो definitely इस पे वीडियो बना दी जाएगी nobel prize की अगर मैं बात करूँ तो 2023 का जो है trick से याद रख लेना है दे paudia golden नाम सिदा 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 आप याद रख सकते है economics में सोने की बहुत जरूरत है तो option 10 का क्या होगा right हो जाएगा gold से golden आपको याद रख लेना है यहां से आप इनकी photo भी देख सकते हो अगले question के और हम लोग बढ़ेंगे next question आपके सामने यह रहा खामती चावल को GI tag मिला हुआ है ठीक है और अगले सवाल की और बढ़ते हैं तक यह खामती चावल जो है इसका GI tag किसे दिया गया है ठीक है GI tag जो है option number C याने की अरुनाचल परदेश को इसका GI tag मिला हुआ है याद रखेगा तांगसा वस्त्र यहां पे जो तांगसा वस्त्र जो है उसके लिए भी खामती चावल के अलाबा जो है मैं लिख देता हूँ तांगसा जो कपड़ा है इसके लिए भी अरुनाचल परदेश को GI tag मिला हुआ है अगले सवाल के और मों लोग बढ़ेंगे 19-way ACI खेल यानि कि जो ACN games हुए थे ना उसमें महिला टीम ने कौन सा medal जीता हुआ है तो द और टीम ने जो है यहां पर gold जीता हुआ है चली अगले question की और हम लोग बढ़ेंगे अगला question है कि भारत की ranking क्या थी इस medal tally में तो देखे चौथे नमबर पे हम लोग रहे थे fourth position पे हमसे पाले कौन-कौन आगे था वो मैं आपको बता दूँ नमबर वन पे चाइना था ठ पें तीसरे नमबर पे कौन था आर अब आप देखो बताओ Republic of South Korea ठीक है और चौते नमबर पे इंडिया यहां पे रह जुका था ठीक है चली अगले question की और हम लोग बढ़ेंगे next question यहां से आप medal टेली भी देख सकते हो अगले question की और हम लोग बढ़ते है हाल में ही किस रा किया जाता है तीन दिन तक यह चलता है और यह जो है न बोट रेसिंग यहां पे की जाती है क्या की जाती है याद रखेगा आप फिलाल इसका answer क्या होगा option number A आगे बढ़ेंगे वायू सेना दिवस जो है कब मनाया जाता है कब celebrate किया जाता है ठीक है दो देखिए इसका सही सीधा सीधा जवाब हो जाएगा 8 October को जो है हम लोग क्या करते हैं हम लोग Indian Air Force Day जो है celebrate करते हैं और अगर इस साल की बात करों तो यह जो है 91th edition है यनि कि इससे पले हम लोग 90 मना चुके हैं और अगर थीम की बात करों कि इस साल का थीम जो है Indian Air Force का क्या रहने वाला है Air Power मैं लिख देता हूं आप लोग भी पेपर पें जो है इसे नोट डाउन कर लिजेगा Air Power Beyond Boundaries Beyond Boundaries ठीक है स्वाट में लिख दे रहा हूं आप समझ जाना ठीक है चलिए अगले question के वह में लोग बढ़ते हैं नेक्ट question आपके सामने ये रहा यहां से आप जो है इसकी फोटो भी देख सकते हूं हाल में ही जो है इसराइल और फिलिस्तीन के बीच जो है जखड़ा हो रहा है आपको पता ही वहां पे conflict चल रहा है जैसा की Ukraine और इसराइल में चल रहा है तो देखिए एक नाम जो है आप आसानी से समझ पाओ कि हमास देखिए मैं आपको ना बिल्कुल crystal clear बताता हूं हमास है क्या हमास अभी आतंकवादी संगठन इसे मानते हैं कुछ देश कुछ देश जो है इसे बोलते है कि नहीं ये जो है क्रांतिकारी है तो देखिए हमास को एक्चली इसराइल नहीं पैद इसराइल ने इसे जो है पाल पोसकर बढ़ा किया हमास को फंडिंग दी पैसे दिये अब ये जो है उल्टा अब जो है इसराइल पर ही अटेक कर रहा है और 500 मिसाइल दागे गए बहुत सारे लोगों को इन्होंने जो हमास ने ओविसली ये गलत काम है और बहुत सारे लोग पायदे के लिए इसराइल ने अब इसराइल पर ये अटेक कर रहा है तो देखिए खेर जो भी हो फिलाल इसका जो ऑपरेशन का नाम है ये आपको बताना है कि ऑपरेशन का नाम क्या है तो इसका आंसर हो जएगा option number D, operation iron sword चलिए आगे बढ़ेंगे अगले सवाल की और तासकन फाइल और इनकी एक और मुवी आई हुई थे भी हाल में The Vaccine War तो आप जो है मैं इन तीन मुवी में से एक मुवी आपको जरूर रेकमेंड करूँगा आप जाकर देखो जब एक्जाम आपका हो जाए तो तासकन फाइल लाल भादूर सास्त्री की हत्या कैसे हुए थी उसके उपर एक बहुत ही मुकमल फिल्म है सीज का राइट आंसर हो जाएगा आप उस मुवी को देख सकते हूँ ठीक है अगले सवाल के और में लोग बढ़ेंगे 28 बुसान इंटरनेशनल फिल्म फेस्टिवल में किस एक्ट्रेसेस को एवार्ड मिला हुआ है तो देखे इसका सही जवाब क्या हो जागा कस्मीरा तन्ना जी हाँ एक स्कूप जो है स्रीज आई हुई थी ठीक है स्कूप दखिए जो न्यूज पेपर बगएरा या फिर न्यूज में होता है न वो स्कूप यूज किया जाता है वर्ड तो इनके द्वारा जो है बहुत ही कमाल कियो यह रियल इंसिडेंट है इंडिया में यह हो चुका है उनी के उपर यह मुवी बनी हुई थी वैब सीरीज बनी हुई थी इसका सही जवाब होगा यहां से आप इनकी फोटो भी देख सकती हूँ हनसल मेहता ने इसे डारेक्ट किया था अगले सवाल के और में लोग बढ़ेंगे हाल में ही किसराज की रसबली मिठाई को GI टैग मिला हुआ है उस स्वीट्स का नाम बताना जिसे GI टैग मिला हुआ है तो सबसे पले देखिए ओडिसा इसका सही जवाब होगा लेकिन क्यों है कैसे है वो भी जाना जरूरी है देखिए इसकी सुरुवात 262 years पहले हुई थी, 262 साल पहले की गई थी, अब ये है क्या, तो देखिए वहाँ पे एक मंदीर है, बाला देव की मंदीर है, उनके इस्ट देव को जो है ये मिठाई चढ़ाई जाती है, और इसे जो है अब GI tag दे दिया गया है, केंद सरकार के द्वारा यानि की union government, मोधी सरकार के द्वारा इसे GI tag मिल चुका है, अगला सवाल है, गंगा डॉल्फिन को राज ये, जलिये जीव किस ने गोसित किया, किस राज ने, तो इसका सीधा जवाब हो जाएगा, UP, option A आपका correct हो जाएगा, देखिए डॉल्फिन आपको गंगा गंगा के साथ साथ यमना नदी में भी ये देखने को आपको मिलता है, अगले सवाल के और मलोग बढ़ेंगे, हाल ही में, जियो मार्ट का जो है, ब्रांड मेजडर किसे बनाया गया है, यहां से आप इसकी फोटो भी देख सकते हो, आखरी सवाल है, मैं आप लोगों के लि इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लाइक करना है, शेयर करना है, अपने दोस्तों तक पहुचाना है, 300 में जो है, आपको मेरे हैं रिटेन नॉट्स मिल जाएंगे, यहां से मेरी इमेल आडी देख लो, yourmithunsing at the rate gmail.com पे आप मुझे mail कर सकते हो, इंस्टा पे हो, then do follow me at the rate imithunsing, मिलते हैं किसी और वीडियो में, have a good day.